प्रूजर भाई जातना नपीब भाई से कि बार मेरता में वाया और अपने खियराग का इजहार करें नसित बार में दो जोगा कि ये अलग बात के खामोश खड़े रहते हैं फिर भी जो बड़े हैं वो बड़े रहते हैं और ऐसे दर्वेशों से मिलता है हमारा शेरा जिनके कड़ों में कई ताज बड़े रहते हैं असलाम वालेकुम और रह्मतुल्णाहिव वर्कातुल्णा सबसे पहले मैं आप सबको जशन आजादी के मौके पर दिल की गहरायों से मुबारक बात पेश करना चाहिए हम तेहतर साम पहले हमें आजादी मिली अब तो आजादी का मतलब कुछ लोगों के लिए सिर्फ जंडा पहराना राश्कीब गाना और जंडे को सलाम करना इतना ही मैदूद होकर रहे गया है यह आजादी मिली हमें कैसे इस पर बात बहुत कम होती है आजादी के लिए जिन बुजर्गों ने हमारे अपने जाद की कुर्बानी दी शहादत दी जिनकी कुर्बानी की हुजे से हमें मुल्क आजाद हुआ बिला आज हम सब लोग आजाद भारत में रह रहे हैं लोग तांत्रिक देश इसे कहते हैं जम्मूरियत डेमोकरिसी दुनिया में अगर किसी मुल्क में मजबूती के साथ बनाई गई है तो वो हिंदुस्तान में बनाई गई है भारत में बनाई गई है लेकिन आज हमें गोड़ करना पड़े है इस मुल्क की जम्मूरियत मुल्क की डेमोकरिसी लोग तंत्रिक कितना मजबूत लिखाई देता है एक सवालिया निशान है इस मुल्क के एक एक बुजर्ग नौजवान हमारी खवातिन मा और महने और हमारे साथियों के साथ मुल्क के हर चाहे वो शाय हो कवी हो कलाकार हो सब के सामने एक सवालिया निशान लग गया इस मुलक का कवी, इस मुलक का शायओ, इस मुलक का लेखल, पत्रकार मुलक की आवाँ की हमेशा तर्जुमानी पर दे़ clipping आया चाहे अंग्रेईयों के खिलाब करणा है, यह ने की बात रही हो यह सरकारों को आएना दिखाने का काम करने का काम रहा हो हमेशा हाँ इस मुल्के अधीब, शायर, कवी, पत्रकार, आज कल के जेवी पत्रकार की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, जो 24-7 भोबु बने हुए चिलाया करते हैं, मैं उनकी बात भी करना चाहता हूँ, मैं उनकी बात कहना चाहता हूँ जो हक बात कहते हैं और हक लिखते हैं और हक दिखाते हैं मैं उनकी बात कहना चाहता हूँ आजादी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास बोलने में तो बड़ा अच्छा लगता है सुनने में भी बड़ा अच्छा लगता है कैसे विश्वास हासिल करेंगे आप देश के भारत के परधार मंतरी साहब कुछ तो करिए जिस से थोड़ा बहुत जो आप के चेहरे पर धूल जबी है वो धूल साप की जा सके कुछ तो करिए कुछ नहीं मिलना तो मुस्लिम खवातीन बहनों को हमें इंसाब देना है मैं उस बार अपनी कई मिटिंगों में इस बात को मैंने दोराया था मैंने गुजरात में ली जाकर बात कही थी कि मुदी सहाथ खवातीन बहनों को माओं को अगर इंसाफ आप देना चाहते हैं तो पहले शुदा बहन को दे दे उनको तो आज तक इंसाफ नहीं मिल रहा है इंसाफ के नाम पर शरीयत में बदाखलब और ऐसा काणूर कि तीन तलाब एक साथ अगर किसी ने दिया तो उसको तीन साल की जेड और तलाब नहीं माना जाएगा तलाब हुआ नहीं माना जाएगा सिविल एक को क्रिमिनल एक में बदलने का फैसला भारत की सरकार करती है इम्रान साहब बड़े अफसोस की बात हमारी देश की सरकार हमारी भारत की सरकार इस देश में क्या दिखाना चाहती है क्या बताना चाहती है और क्या करना चाहती है समझी में नहीं आ रहा है मैं तो अबे कहने लगा हूँ कि एक लड़ाई सन सैटालिस के पहले इस देश के हिंदू और मुसल्मान सिक और इसाई होने मिलकर अंग्रेजियों के खिलाफ लड़ी थी हमें अहिद करना चाहिए कि दूसरी लड़ाई आज से हम फिरका परस्ताक़ों के खिलाफ लड़ेंगे तब इस मुलकी डेमोक्रेसी जम्मूरियत योगतन संविधान आईन तभी बचा रहेगा इस पे गौर करनी की जरूद है खास करने मैं अपने नौजवान साथियों से कहना चाहता हूँ किसी शाय में खूब कहा है और उस बात को मैं आगे बढ़ाना चाहता हूँ पर्चमे हिंद को रुस्वा नहीं होने देंगे पर्चमे हिंद को रुस्वा नहीं होने देंगे आई तिरंगे तुझे भगवा नहीं होने देंगे क्योंकि तिरंगा हमारे देश की आन है बान है और शान है और शान को कजी बिटे नहीं देंगे मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहेता आज का ये मुशारा पिछले हर साल कई सालों से हम लोग अलग अलग जगें पे करते रहें लेकिन इस बार ये सोचा गया ये तै कि इस बार मुशारा हो तो कम से कम बारा बज़े राब तक होना चाहिए बारा बज़े राब तक होना चाहिए क्योंकि तरीका बदल गया है कि दस के बाद अब मुशारा शहर में नहीं होगा और मैं कहना चाहता हूँ मुझे खुशी होती है कहते हुए कि आपके छोटे भाई ने कानूनी तोर से इस्पेशल परमीशन ने कि बारा बज़े रात तक काई मुशारा काई निकाज किया और इसके आगे में बढ़कर कहना चाहता हूँ कि ये मुशारा बहर साल पंदरा अगस्त को इसी मेरान में हम लोग रात को बारा बज़े तक करेंगे मिशारा बाला और उसका नाम होगा जशने हिंदुस्तान हमें यारे अन्यूम रह्बन साहिवा इमरान साब आप सबको पता है हम जब उजीर थे महाराश की हुकूमत में तो एक दिन बैठे बैठे हम लोगों ने सोचा कि मुंबई का गेटवे आफ इंडिया कितनी तारिखी जगा है अगर उस गेटवे आफ इंडिया से मुशारा किया जाए तो कैसा रहेगा सरकारी तोर पर हमने फैसरा करवाया कि हर साल जश्रे हिंदुस्तान वीटी के गेटवे आफ इंडिया पर पढ़ा जाएगा वहां पर किया जाएगा और तब से वो रवायत आज शुरू हो गई है आज कि ये सरकार उस मुशारी को मुशारी की तरह नहीं बलकि अलब तरह से कرना चाहती है कि रवायत के तोर पर जारी रखे हुई है क्योंकि उसकी शुरुआत हम लोगों ने की थे मैं जदा लंबी बात नहीं करना चाहता हूँ वक्त जादा है मैं जाता हूँ मैं तो आपके बीच का हूँ आपकी दुआएं नसीम खान के सबसे बड़ी ताकत रही है इस शहर में इस महराश में चार बार आप सबने अपनी दुआँ समझे ना आजा पिछली बार तो लोग ऐसा कह रहे थे मायूस थे मुझे आदे 2014 आरीज भाई आप सारे लोग हमारे सारे गुजूर्द हमारा नोजवान बेचैन था फिक्र मत था कि लहर चल रही है अपने नसीब भाई का क्या होगा लेकिन मुबारक बात के मुश्टही के आप सारे लोग हमारे बुजूर्गों ने अल्ला की बारगाह में हाट भा उटाकर दुआए की और हमारे नोजवानों ने मिलकर मलबूती से ड़नाई लड़ी और उस लहर को पलंटे का काम किया मुझे में सभाई से बारी ओटों से चुनकर भीजने का काम अपने इशुने भाई को चौथी बार किया आप तो फिरका परस तागते नसीम खान पर दुर्बीन लगाए हुले कि बी-जी-पे का उमी दिवार खढ़ा किया जाता है कभी सीशेना का उमी दौर खढ़ा ख़़ा किया जाता है अलग अलग पार्टियां अलग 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 उमिद्वार हमेशा खड़े किये जाते हैं लेकिन सबकी जवाय चति करने का काम आप सारे लोगों ने मिल्दूल कर किया लेकिन इम्रान साहब अब तो सुशेना बीजेपी सब ठक हार चुके हैं तो अब और तीसरे को तराश कर रहे हैं कि उसको सामने लाया जाए इसको सामने लाया जाए ओटो का बटवारा किया जाए और नसीम खान को हरवाया जाए लेकिन मैं उन सब को कहना चाहता हूँ नसीम खान की मुर्गी का बच्चा नहीं है जो पकड़ के दरमे में बंद कर दोगे नसीम खान के साथ हमें हमारे बुजर्गों की दुआए है नोजवानों की ताकत हमारे साथ है नसीम खान दरने वाओं में से नहीं है नसीम खान चान्दी वली नहीं, मुंबई नहीं, महराश नहीं पूरे मुलक के लोगों की आवाज बुलंद करते आया और इंशालला ताला बुलंद करते रहेगा हट परस्थी है हम लोगों में मैं हमेशा एक बात कहता हूँ मंजर भाई कि मैं सियासत में जरूर हूँ लेकिन मैं सियासती नहीं हूँ मैं पॉलिटिस्ट में जरूर हूँ लेकिन पॉलिटिशियन नहीं हूँ क्योंकि अल्ला बचाए दिल्ली में बैठे वी आजकल के पॉलिटिशनों से मैं इन जैसा पॉलिटिशन नहीं बनना चाहेता है जो हराद देखी जाती है महोल देखा जाता है जब सुना जाता है तो दिल रोता है क्या हो रहा है इस मुलक कैसे चलाए ना रहा है इस मुलको अलगअलग नामों से कैसे लोगों को बाटने की कोशिश की जा रही है सिर्फ अपने सियसी मुवाग के लिए अपनी कुशी के लिए सब्का के लिए ताटक के लिए पावर के लिए अरे ऐसी कुर्शी क्या करोगे जब देश कमजोर हो जाएगा देश के लोग बर्बादी की कागार पर खड़े होगे देश बर्बादी की कागार पर खड़े होगा तो ऐसी सियासत आपके क्या काम आईगी मैं आप सबसे आज की इस मोके पर ज्यादा लंबी बात नहीं करना चाहें तो है बद इतना ही कहना चाहें तो है कि आप बिलकुल जिस तरह से मजबूती के साथ जुर्णत मंदी के साथ, होसला मंदी के साथ आपने हमेशा हर मरहले पे लड़ाई लड़ी है उसी तरह से आगे भी आज़ने वाले दिनों में भी ये लड़ाई हम लोग लड़ते रहेंगे, इन्शाल्ला साथ प्रधो लुखान की मात रुत है, साहिवार ने कही हम लोगों ने कली बात की क्यूंकि राजस्थान में अब अच्छे दिन वालों की सरकार नहीं कॉंग्रेस की सरकार है याद रखना चाहिए और कली में मुमारक बात देना चाहता हो राजस्थान के चीफ मिनिस्टर को गैलोस साथ को सचित पाइलट को कि जैसे कोड़ का फैसला आया उन्होंने फॉरण कहा कि हम इसको हाई कोड़ में अपील करेंगे और इन पहुन खान के मुझिमों को जेल के सिखचों के पीछे डार कर उनको कानून के मताबिक जब तक सजा नहीं दिलाएंगे सरकार लड़ाई लड़ेगी ये साथ तोर पर कल रायस्थान के सरकार ने फैसला लिया हमें खुशी लेकिन ये भी बात है उसी तरफ कि खुने आ करा रहा है वीडियो में है ओन डेकरड कह रहा है लेकिन गौक अदालत हमारी अदालत को thing ड़ानों को सब से पहले और अउपर मकुदा चलाना चाहिए उनको जेल मेंγαलना चाहिए ये गुली गुना के कातिल को छुड़ाने की मदद करने वाले गवाहों पर कड़ी कारवाई होनी चाहिए पिछले विधान सबा का इवलाश चल रहा था मौपलिंजी के ब्यारे में मैं मांग कर रहा था महराश के एसेंबली में मैंने कहा कि पूरे हिंदुस्तान में अलग अलग रियासों में लोगों को मारा जा रहा है बीटा जा रहा है महराश में इस तरह से पिछले दिनों मुम्रा में एक बार क्या पेशाया था हमने आवाज भुलन की और हमने कहा कि महराश में मौप रिंचिंग करने वालों को बिल्कुल इजाज़त नहीं होनी चाहिए बलकि महराश सरकार एक मजबूत काइड़ा बनाए और ऐसा काइड़ा बनाए कि मौप रिंचिंग करने वालों को जब तक सजाने मिल जाती फाइनल हेरी में हो जाती तब तक उनको जमानत ने मिलनी चाहिए जेड के अंदर उनको रखा जाना चाहिए इस तरह का कड़ा कानून बनाने की ज़रूत जिस तरह से मद्परदेश सरकार ने भी फैसला किया राजस्थान सरकार ने भी फैसला किया इसी तरह से महराश में भी मॉप्रिंग जिंग के उपर कानून बनना चाहिए ये मुतालवा हमारा है और आने वाले दिनों में भी इसको आगे बढ़ने का काम हम सब करते रहेंगे मैं फिर से आप सब को भेर सारी मुबारक बात पेश करते हुए अपने सबी साथियों को उनको बहुत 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 शुक्रिया करना चाहूंगा कि इस अजुमुश्चान भुशारे को इनिकात करने में आयोजिक करने में उन्होंने बहुती महरती खास करके हमारे गालिब श जे हिरे